जिन दमपत्तियों के साधी हुए बहुत दिन हो जाते हैं और उनके संतान नहीं होती है तो मैं उसके एक उपाय को लेकर आया था ये देखें ये है पीपल ब्रक्श जिसको अत्वत ब्रक्श भी बोलते हैं भगवार बुद्ध इसी ब्रक्श को बोध ही ब्रक्श के नाम से बोलते है तो ये इसकी बायवी जड़ है जैसे बट में बरकत के पेड में निकलती है जड़े निकलती है ऐसे ही पीपल के बरकत से भी निकलती है ये देखिए सबी तो मैं आपको दिखा रहा हूँ ये है पीपल का पेड देख लें तो मुख्य काम है इस जड़ों का तो उनके लिए ज बड़ी परेशानी हो रही है उनके लिए मैं आया हूँ तो ये तो मित्रो ये वाय भी जड़ पीपल ब्रक्ष की निकाल लें और धोने के बाद में सुखा लें पारी काट के इसे पीस लें और कम से कम 200 ग्राम पावडर बना लें इसमें 200 ग्राम खड़ी सक्कर जिसे मिस्री बोलते हैं उसका पावडर भी मिला दें पीस के तो ये 500 ग्राम बन जाएगा तो जिन तंपत्ती के बच्चा होने में बड़ी परिशानी हो रही है वो रोजाना सुखे एक तोला पत्पत्वी दोलों गाय के दूर से लें और शाम को पाँच बजे इसी तरह से बारे बारे ग्राम गाय के दूर के साथ लेंगे और लेनी कव है जैसे पाँचवे दिन के बाद में रजस्वाला होने के बाद में जब लाती है पाँचवे दिन माना जाता है उसको पाँचवे दिन से दस दिन तक पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ज्यार, बारे तेरे, चौदे, पंद्रे दिन, पंदे तक, मलत दस दिन लेनी है पत्पत्मियों को, तो दोनों के प्रियोग करने से, और ग्यारवे दिन ग्रस्ट करेंगे, मैं ग्रस्ट जो है, लिटरेचर में बोल ला हूँ, मुझे मर्यादा का ध्यान रखना पड़ता है, तो औ अवस्य ही, संतान उत्पत्ती का योग बन जाएगा, एक बार अवस्य करकर देख लें, तो जिन, मानिवरों ने, सज्जनों ने मेरा चैनल अभी तक, सब्सक्राइब नहीं किया है, वो सब्सक्राइब कर लें, और अपने मित्रों को, ऐसे अच्छे अच्छे वीडियों को सेर कर दें, उन्हें अभी फायदा होना चाहिए, नमस्कार, नेत्रपाल, दुर्गादास को स्वाहा कल्याँ